नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel GS study point पे। आज हम विश्व इतिहास की एक बहुत ही महत्वपूर्ण घटना को देखेंगे। इससे पहले हमने क्या देखा था कि जो रूस की क्रांति हुई थी उसके कारणों को हमने देखा था। आज हम देखेंगे कि जो रूस की क्रांति हुई थी उसका जो है रूस पे क्या प्रभाव पड़ा और साथ में जो अन्य देशों पे इसका जो है क्या प्रभाव पड़ा, ठीक है। तो हम ये देखेंगे कि रूसी क्रांति के जो है प्रभाव को देखेंगे। तो इसमें क्वेश्चन सीधा सीधा पूछा जा सकता है आपके मेंस में, ठीक है। तो जो भी यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं या फिर यूपी पीसीएस के एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ठीक है। क्वेश्चन कैसे पूछा सकता है? क्वेश्चन का ये पूछा जा सकता है कि वर्ष 1917 की रूसी क्रांति के प्रभावों की विस्तृत चर्चा कीजिए, ठीक है। ऐसे ऐसे क्वेश्चन आ सकता है। या फिर क्वेश्चन ऐसा आ सकता है जैसे हमने इससे पहले डिस्कस किया था कि जो रूस की क्रांति के कारण क्या थे, ठीक है। और ऐसे पूछ सकता है कि उसको कारण कारण तथा प्रभाव को विस्तृत चर्चा करके समझाइए, यानी कि दोनों क्वेश्चंस को आप मिला करके भी दे सकता है। तो आप अपना आंसर तैयार रखिए, जैसा क्वेश्चन आएगा उसके अकॉर्डिंग हम अपना आंसर वहाँ पे रिप्रेजेंट करेंगे, ठीक है। तो कैसे लिखेंगे इसमें? तो जो रूसी क्रांति ने जो है स्वेच्छाचारी स्वेच्छाचारी जारशाही यानी कि तानाशाही जो होती है उसी को स्वेच्छाचारी बोलते हैं। तो जारशाही के अंत यानी वहाँ पे किसका शासन था? जार शाह, जार जार का शासन था, ठीक है। वहाँ के जो शासन व्यवस्था थी उसको क्या बोलते थे पहले? जार, ठीक है। तो जार शाही व्यवस्था का जो है उसने अंत कर दिया, किसने? रूसी क्रांति ने, ठीक है। के अंत के साथ नवीनतम सृजित व्यवस्था के माध्यम से, ठीक है, रूस के साथ ही संपूर्ण विश्व व्यवस्था को अनेक तरीके से प्रभावित किया। यानी कि जो रूसी क्रांति हुई थी जो उसने रूस को तो प्रभावित किया ही किया, ठीक है, साथ ही जो है विश्व के जो अनेक देश थे उस वहाँ की जो व्यवस्था थी उसको जो है प्रभावित करने का कार्य किया, ठीक है। उस समय जो है भारत भी क्या था, ब्रिटेन का उपनिवेश था, ठीक है। तो भारत में भी जो है रूसी क्रांति का प्रभाव पड़ा था और इसी के प्रभाव में जो है यहाँ पे जो है वामपंथी दलों का उभार हुआ और जो कम्युनिस्ट पार्टियों का भी गठन हुआ था, ठीक है। तो ये जो है बहुत ही महत्वपूर्ण घटना घटी थी। फिर आप देख लेंगे कि जो रूसी क्रांति का रूस पे क्या प्रभाव पड़ा, ठीक है। तो इससे पहला पॉइंट वाइज लिखेंगे, पहला क्या हो गया, निरंकुश जार शासन था तो उसका अंत हो गया और बोल्शेविक यानी कि बोल्शेविक जो एक रूसी शब्द है, ठीक है, रशियन लैंग्वेज है, और उसको हिंदी में क्या बोलते हैं, कम्युनिस्ट, यानी इंग्लिश में यानी कि ये कम्युनिस्ट बोलते हैं, इसका मतलब होता है। तो यानी बोल्शेविक सरकार की इसमें क्या हुई थी, स्थापना हुई थी, ठीक है। फिर 1918 में जो है नवगठित सरकार ने जर्मनी के जो साथ एक जो संधि की थी, क्योंकि उस समय जो है प्रथम विश्व युद्ध चल रहा था, आपको पता है 1919 तक चला था प्रथम विश्व युद्ध। तो अभी समय कौन सा है आपका, 1918 में। तो ऐसे में होता क्या है, देखो प्रथम विश्व युद्ध में जो रूस था वो मित्र राष्ट्र की तरफ से लड़ रहा था और जर्मनी था वो धुर राष्ट्र के संगठन की तरफ से लड़ रहा था, ठीक है।
तो ऐसे में क्या हुआ, जो प्रथम विश्व युद्ध में जो है 1918 में एक संधि हुई थी रूस और जर्मनी के मध्य, उसका नाम क्या है, ब्रेस्ट लिटोवस्क, ठीक है, ब्रेस्ट लिटोवस्क की संधि हुई थी। इसके तहत क्या किया था, रूस ने जो है प्रथम विश्व युद्ध को खुद को अलग कर लिया था, यानी कि उसने युद्ध से में शामिल होने से अलग कर लिया था स्वयं को, ठीक है। तो वही लिखना है यहाँ पे 1918 में जो है नवगठित सरकार, यानी कि जो कम्युनिस्ट सरकार आई थी, बोल्शेविक सरकार, ठीक है, उसने जर्मनी के साथ एक संधि की थी, उसका नाम क्या है, अपने आंसर में जरूर लिखेंगे इसको, ब्रेस्टली-टोवस्क की संधि कर रूस को जो है प्रथम विश्व युद्ध से जो है क्या कर लिया, पृथक कर दिया, अपने आप को उसने अलग कर लिया। तो पहला जो है ये प्रभाव हमने देखा। अगला प्रभाव क्या देखेंगे, उत्पादन के साधनों का क्या हुआ, सामाजिकरण कर दिया, ठीक है। पहले क्या था, वहां पे जो है एक वर्ग विशेष का ही जो अधिकार होता था वहां पर, जो संसाधन थे, ठीक है, अभी उनका क्या कर दिया, सामाजिकरण कर दिया गया, यानी कि सारा कुछ जो है सरकार ने अपने अंडर में ले लिया, यानी कि कोई भी जो उत्पादन की फैक्ट्रियां होती थी वो निजी ना, निजी वर्ग के हाथों में ना हो गए, सरकारी वर्ग में आ गया, यानी कि सबका सारे काम को सामाजिकरण कर दी, सारी व्यवस्था कैसी कर दी गई, समाजीकरण कर दी गई, यानी कि सारी व्यवस्था पे सरकार का ही अधिकार होगा, सरकार बताएगी किसको क्या करना है, किसके, किसके पास कितनी जमीन रहनी है, किस पे कितनी खेती करनी है, ठीक है। यानी कि समाज, समाजीकरण का मतलब क्या हुआ, समाज में जितने भी वर्ग के लोग हैं सबका समान रूप से देखा जाना, ठीक है, कोई ऊंचा नहीं, कोई अमीर नहीं, कोई गरीब नहीं, इस अवधारणा से ये प्रेरित थी क्रांति, ठीक है। फिर अगला क्या परिवर्तन किया था इसमें, अगला परिवर्तन ये हुआ, नई सरकार जो आई थी उसने आर्थिक विकास के लिए क्या, नियोजित अर्थव्यवस्था को अपनाया। नियोजित अर्थव्यवस्था मतलब प्लानिंग, प्लान, प्लान्ड इकोनॉमी इसको बोलते हैं इंग्लिश में। जैसे भारत में आपने देखा होगा, भारत में जो आज़ाद हुआ था उसने पंचवर्षीय योजनाओं के माध्यम से जो है भारत के विकास को जो है सुनिश्चित करने का प्रयास किया था, ठीक है। तो इसी को बोलते हैं नियोजित अर्थव्यवस्था, ठीक है। इसमें टारगेट रखे जाते हैं कि हम पाँच साल में इतने टारगेट को अचीव कर लेंगे, ऐसे, ठीक है। फिर अगली क्या बात रही, रूसी क्रांति ने जो है वर्ग भेद को समाप्त कर दिया, क्योंकि सारे वर्ग क्या हो गया, सब बराबर हो गए, कोई ऊंचा नहीं, कोई गरीब नहीं, कोई अमीर नहीं, इस टाइप की कोई भी वर्ग भेद व्यवस्था खत्म कर दी गई थी, ठीक है। समानता की अवधारणा के तहत सभी जो है नागरिकों को राजनैतिक, सामाजिक, शैक्षणिक एवं जो आर्थिक स्तर पर समान अवसर प्रदान किए गए, ठीक है। वहां पे इतना ज़्यादा सामाजिकरण किया गया कि वहां पर अगर कार है तो कार का एक ही मॉडल निकलेगा और सभी लोग एक ही तरह की कार में को खरीद सकते हैं, ठीक है। और सभी लोगों के पास घर, घर है तो घर सभी लोगों के एक जैसे होने चाहिए, यानी कि कोई भी वर्ग विभेद ना हो, इसलिए जो है इस तरह, इस तरह की व्यवस्था को जो है वो उसने अपनाया था, ठीक है।
अगला क्या है, धर्मनिरपेक्ष समाज की स्थापना हुई अब, ठीक है, यानी कि राज्य का कोई भी जो है धर्म नहीं होगा, धर्मनिरपेक्ष समाज होगा, ठीक है, की स्थापना हुई तथा महिलाओं की स्थिति में भी क्या किए गए, सकारात्मक परिवर्तन किए, ठीक है, यानी महिलाओं की स्थिति में जो है सकारात्मक परिवर्तन आए, महिला सशक्तिकरण हुआ, ठीक है। अब देख लेते हैं जो रूस की क्रांति का थी उसके वैश्विक प्रभाव क्या था, ठीक है, वैश्विक प्रभाव। तो वैश्विक प्रभाव में देखेंगे पहला पॉइंट क्या लिख सकते हैं, जो रूसी क्रांति की जो सफलता ने जो है मार्क्सवादी विचारधारा को जो क्या कर दिया, एक वैश्विक महत्व दिया। मार्क्स जो एक बहुत ही प्रसिद्ध जो विद्वान रहे हैं इतिहास में, ठीक है, उन्होंने ही तो दी थी ये साम समाज, ये सोशल सोशलिज्म की बात की थी यानी कि, ठीक है, समाजवाद की बात की थी इन्होंने। और ये कहाँ के रहने वाले थे, जर्मन के थे, ठीक है। लेकिन मार्क्सवादी विचारधारा को अगर अपनाया है तो कहाँ अपनाया गया सबसे पहले विश्व में, सबसे पहले रूस में अपनाया गया, ठीक है। अगला क्या है, अंतरराष्ट्रीय स्तर पर जो है साम्यवादी विचारधारा के प्रचार प्रसार हेतु 1919 में जो है कम्युनिस्ट इंटरनेशनल, और इसको रशियन लैंग्वेज में क्या बोलते हैं, कॉमिंटर्न की स्थापना हुई, ठीक है। यानी कि जो साम्यवादी साम्यवादी विचारधारा यानी कम्युनिस्ट आइडियोलॉजी को जो है मतलब पूरे विश्व में जो है उसके प्रचार प्रसार के लिए जो है एक संगठन का निर्माण किया गया, गठन किया गया। कब किया गया, प्रथम विश्व युद्ध के बाद 1919 में, ठीक है। कम्युनिस्ट इंटरनेशनल, ठीक है, इसका दूसरा नाम जो रशियन लैंग्वेज में क्या बोलते हैं, कॉमिंटर्न की स्थापना करी गई, ठीक है। फिर अगला क्या रहा, जो रूसी क्रांति जो हुई थी, ठीक है, रूसी क्रांति ने जो है साम्राज्यवादी शक्तियों के विरुद्ध स्वतंत्रता आंदोलन को जो है प्रेरित किया, ठीक है। अब जो अन्य देश थे, जो किसी देश के जो उपनिवेश थे, गुलाम देश थे, उनमें भी जो है एक स्वतंत्रता के, के लिए आंदोलन के लिए वहाँ के लोगों को जो है प्रेरित किया इस जो है क्रांति ने। तो वही लिखना है यहाँ पर है कि जो रूसी क्रांति ने साम्राज्यवादी शक्तियों, ठीक है, तो साम्राज्यवादी शक्ति जैसे क्या थी, कौन थी, ब्रिटेन के जो उपनिवेश देश थे, फ्रांस के थे, पुर्तगाल के थे, स्पेन के थे, डेनमार्क के थे, तो विश्व के अनेक देशों में जो है उनके उपनिवेश थे, ठीक है। तो उन साम्राज्यवादी शक्तियों के विरुद्ध जो है स्वतंत्रता आंदोलन को जो है प्रेरित किया, क्योंकि लोगों को लगने लगा कि अब जो रशिया के जो मजदूर लोग थे उन्होंने क्रांति की और वहाँ पे जो है एक साम्यवादी व्यवस्था स्थापित करने में सफल रहे, तो ऐसे में अन्य देशों के जो श्रमिक वर्ग थे, मजदूर वर्ग थे, किसान वर्ग थे, तो उनको भी लगने लगा कि हम भी जो है अपने देश में जो है इन जो साम्राज्यवादी शक्तियों को समाप्त कर हम भी स्वतंत्र हो सकते हैं, ठीक है।
अगला क्या है, अनेक देशों में जो है श्रमिक संगठनों की स्थापना के साथ, ठीक है, श्रमिक आंदोलनों का विकास हुआ, ठीक है, तथा अंतरराष्ट्रीय स्तर पर जो है श्रमिकों के हितों में आईएलओ की स्थापना हुई, ठीक है। तो आईएलओ का मतलब क्या हुआ, इन इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। तो ये मजदूरों के जो हितों के संरक्षण के लिए इस संस्था की स्थापना की गई थी, ठीक है। तो ये रहे आपके मुख्य बिंदु, ठीक है। आप आगे क्या लिख सकते हैं आप इसमें, और साथ ही देखेंगे आप इसमें जैसे अगर आप अपना कुछ पॉइंट अगर ऐड करना चाहते हैं कि भारत के परिप्रेक्ष्य में हम क्या देखना चाहते हैं, तो हम वहाँ पे लिख सकते हैं अपने आंसर में कि भारत में जो है रसिया की क्रांति के जो रूसी क्रांति हुई थी उसी के प्रभाव में जो है भारत में भी जो है साम्यवादी दलों की स्थापना हुई, समाजवाद विचारधारा भी हावी होने लगी थी। कांग, कांग, कांग्रेस में भी जो है समाजवादी विचारधारा का जो है प्रभाव बढ़ा था। इसको आप देख सकते हैं कि 1936 के आसपास के दौर में देखेंगे तो जो सुभाष चंद्र बोस और पंडित जवाहरलाल नेहरू जो है इनका जो है कांग्रेस पे जो है बहुत अधिक प्रभाव बढ़ा था, ठीक है। तो इन बिंदुओं को भी आप अपने आंसर में डाल सकते हैं। आप देखिए आंसर में आप एक मोटा-मोटा एक अपना आंसर एक बना के रखिए, ठीक है। साथ ही जैसे क्वेश्चन पूछा जाए वहाँ पे एग्जाम हॉल के अंदर, उस तरह से अपना आंसर को आप मॉडिफाई कर दीजिए। अगर ऐसे क्वेश्चन पूछा जाए कि रूस की क्रांति के वैश्विक प्रभाव क्या रहे, भारत के संदर्भ में भी, भारत के संदर्भ में विशेष व्याख्या कीजिए, तो आप अपने आंसर में जो है भारत के संदर्भ में ज़्यादा उसको फोकस करके लिखेंगे। तो जैसा क्वेश्चन हो उस तरह के ही आपको आंसर को लिखना पड़ेगा, ठीक है। तो I hope आपको ये टॉपिक समझ में आ गया होगा। और अगर आप इससे तो अगर कोई संबंधित क्वेश्चन अगर आता है आपके एग्जाम में मेंस में, तो आप उसको लिखने में भी सक्षम हो जाएंगे। चलिए फिर आज का वीडियो हम यहीं पे ख़त्म करते हैं। वीडियो अगर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, ठीक है। और साथ ही जो है चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को जो है अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर दीजिएगा। और अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो है टेलीग्राम का लिंक दे रखा है और साथ ही व्हाट्सअप का भी है, तो वहाँ पे पीडीएफ को शेयर कर दिया जाएगा, ठीक है। चलिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।